मैट्रिक और इंटर 2021 में फरवरी महीने में जिने परिच्छा विहार बोड के देना है उन विद्यार्थियों के लिए एक खास खबर है जिसे आपको देखना चाहिए अगर आपको 2021 के मैट्रिक या इंटर परिच्छा में शामिल होना है तो निश्चित तोर पर इस विडियो को आप जरूर अंत तक देखें सायद आपके किसी काम आ जाए जिन्दगी तुमसे हर कदम समझोता क्यों किया जाए जिन्दगी तुमसे हर कदम समझोता क्यों किया जाए सोख जीने का है मगर इतना भी नहीं कि मर मर कर जिया जाए जब जिलेबी की तरह उलज रही है तू ए जिन्दगी तो फिर क्यों न तुझे चासनी में डुबो कर मजा लिया जाए नमस्कार आप इस समय देख रहे हैं मगस संबाद और मैं आपके साथ हुश्णिल वो भी जो मैं खबर बताने जा रहा हूँ वो मैट्रिक और इंटर 2021 में फरवरी महिने में जिने परिच्छा विहार बोड के देना है उन विद्यार्थियों के लिए एक खास खबर है जिसे आपको देखना चाहिए अगर आपको 2021 के मैट्रिक या इंटर परिच्छा में शामिल होना है तो निश्चित तोर पर इस वीडियो को आप जरूर अंत तक देखे सायद आपके किसी काम आ जाए तो दोस्तो मैं उन बच्चों को पुना कहना चाहूंगा जो आप इस शमय हमारे इस वीडियो को देख रहे है सतत परियास और सतत मुल्यांकन बहुत जरूरी है कुरोना काल में बिद्यार्थी, मैट्रिक और इंटर के घर बैटकर अब तक तैयारियों में जूटे हैं एक फरवरी से इंटर की परिच्छा का बिहार बोड का एलान है लेकिन संभुता क्या एक फरवरी से या परिच्छा प्रारम होगा या तिथी और आगे बढ़ाये जाएंगे तमाम चीजों पर हम चर्चा करेंगे आपके बीच लेकिन आप चाहे विद्या ले जाते हूं, कोचिंग का सहरा लेते हूं या घर पर स्वाध्याय करते हैं सतत मुल्यांकन, सतत पर्यास, सतत अध्यन करने की आव सकता है लगतार पढ़ाई करने की नीमों में बंध कर जरूरत होती है जब तक पागल पन नहीं आता है किसी ने कहा है कि किसी काम को करने के लिए जब तक पागल नहीं बन जाओ वो उस मंजिल तक आप नहीं पहुश सकते हैं अगर मैट्रिक या इंटर में आपको अच्छे अंकल आना है क्योंकि मैट्रिक और इंटर वह दरबाजा होता है जिससे जिन्दगी की एक नई राह खुलती है तो सबसे पहले आपको पागलपन खुद को सबार करना होगा खुद पागल बनना होगा यानि अध्यन के लिए पागल बनना होगा तब जाकर एक अच्छे पास सभी कर जाते हैं लेकिन उसका खास माइने नहीं लेकिन पास में भी अच्छे अंको से अगर पास कर जाएं तो खास उसकी एक जिम्वारी और एक अच्छे नाम के साथ में उभार आता है लोग जानते हैं तो इसी सतत पर्यास के साथ मैं आपको बताऊंगा कि बच्चों के सामने विद्यार्थियों के सामने जो इस बार मैट्रिक और इंटर की परिछा देना है लोग कह रहे हैं कि इस बार पढ़ा ही नहीं हुआ तो प्रस्न जो है कुछ EG होगा अरे EG क्या होगा जो पढ़ा है उसके लिए वह प्रस्न EG मान लिया जाता है होगा तो ही किताब से इसके लिए धेर सारे मॉडल पेपर भी मार्केट में आ गये हैं बहुत सारे टीचर गेस पेपर भी आपके बीच रख देते हैं गेस करके कोस्टन भी रख देते हैं लेकिन उसकी संख्या क्या होती है बहुत लंबी काफी संख्या होता एक बीच हो तो कर लो तैयारी अगर आप इंटर की परिचा देते हैं साइंस पेपर से अगर बायो ली हुए है तो उसके साथ में फिजिक्स कमेश्ट्री बायोलोजी हिंदी इंगलिस भी पढ़ना होगा इक्ष्ट्रा में मैथ रखते हैं या मैथ रखते हैं तो फिजिक क्यमेश्ट्री हिंदी इंग्लिस पढ़ना होता है मैट्रिक में सभी विस्यों को पढ़ना होता है तो लगातार अगर परियास नहीं करते हैं तो सफलता नहीं है और हर भी सहसे अगर पचीस कोस्तन भी अगर आपके गुरू जी देते हैं तो उसकी संख्या काफी हो जाती है लेकिन संख्या कोब काफी होती है जब अचानक एक मापरिचा का बसता है आप तयारी सुग करते हैं तो वह लंबी हो जाती है लेकिन अप लगतार पहले सही अगर कर रहे हैं प्रस्नों को को देख रहे हैं उसको समझ सेTrust कर रहे हैं तो निस्षी तोर पर वह आसान हो जाता है क्यों만ك जो 25 या 30 को सन दिये जाएंगे उसमें आधे से बेसी आपका प्रस्न का उत्तर आप जानते हैं तो संख्या कम हो जाती है लेकिन आप कहा गया कि भोज के दिन कोड़ा रुपना अगर उस परिच्छा के एक महिना पहले या 15 दिन पहले आप उसकी तयारी में लग जाते हैं तो प्रस्णों की संख्या का जो लिस्ट है और लंबी हो जाती है बिहार में रिजल्ट अच्छी हो नाम हो बिहार का इसके लिए बिहार अच्छा खासा रहा है लगतार कई वर्सों से सबसे पहले और सबसे आगे रिजल्ट देने का कोशिस बिहार बोड का होता रहा है और हुआ भी रहा है रिजल्ट भी अच्छे आ रहे हैं लेकिन इस बार बिहार बोड के दुवारा मौडल पेपर बोड एकजाम 2021 के लिए दोगना कर दिया गया है दोगना भी कल्प पर देना है आधे का ही जवाब प्रसने रहेंगे दोगना लेकिन जवाब क्या देना होगा आधे को अगर मान लिजे कि अगर 50 कोस्टन है तो 50 कोस्टन में आपको 25 कोस्टन का ही जवाब देना है ऐसा इसलिए बोड के द्वारा क मान सकते हैं जो इस बार 2021 में जिस विद्यार्थियों को इंटर या मैट्रिक बोट की परिच्छा देनी है यह एक बेहतर ओफर है कि अगर डबल कोस्टर मिल जाते हैं तो यह नहीं तो यह तो याद ही होगा ऐसा वस्तुनिस्ट जिस पर चार विकल्प दिये हुए राते हैं उसके साथ भी दिर्ग और लगू उत्रिये दिर्ग कोस्टर के बारे में तो पहले होता था कि उसके साथ में एक दो टच कर दिया जाता था को कर दिजिए या खा कर दिजिए एक को दिजिए या भी कर दिजिए अथवा में दिया हुआ रहता था लेकिन लगू और वस्तु प्रस्णों में इस तरह की अगर बात हो रही है तो बिहार बोर्ड के विद्यारतियों के लिए एक सुखद खबर है अब क्या है तमाम चीजों कम बताएंगे मैट्रिक के अठारा और इंटर के आठ बिस्यों का मॉडल पेपर बिहार बोर्ड के दुबारा जारी कर दिया गया वार्सिक परिच्छा में आएंगे दोगने परस्णे जो वार्सिक परिच्छा बोर्ड की परिच्छा होगी उसमें आपको दोगने परस्ण रहेंगे लेकिन दोगने परस्ण का जबाब नहीं देना होगा सिर्फ आधे परस्णों का ही जबाब आपको देना होगा यहां सम में रामधारी परसाद दिनकर का भी वहां सारांस लिखने के लिए अथवा में होगा बायों में भी इस तरह का होगा अगर देगा कि जनन से आप क्या समझते हैं जनन के परकिरिया को बताएं तो अथवा में भी उससे संबनित और कोस्टन भी रहेंगे कि किस स्थिती में पर दिकत हो तो निशित आप कॉमेंट बॉक्स में लिखेंगे हम एक्सपर्ट तिचरों से वार्ता कर आपके बीचलाने की कोशिस करें उन से आपको बात करेंगे चाहे हुआ किसी भी बिसाय का आपका शवाल क्यों नहीं हो क्योंकि यह सेशन जो हम मगः अपने मगः परिच्छा में एक नम्मर वाला कोशन होगा वस्तुनीश प्रसन होंगे वह एक होगा लगूत्रिये दो और दिर्गूत्रिये पांच-पांच अंग के होंगे यानि कि एक नम्मर वाला कोशन एक नमर का होगा यानि वस्तुनीश प्रसन का जो मान होगा एक होगा और दिर् चर्चा करने बिहार बोर्ड बिहार बिद्धाला परिच्छा समीती ने मैट्रिक और इंटर परिच्छा 2021 के परिशारतियों के लिए मौडल पेपर जारी कर दिया है आप इंटरनेट पर जाकर उस मौडल पेपर को जो हैं डाउनलोड कर सकते हैं और उस जो मॉडल पेपर बनाया गया है उससे आपको सहयोग मिले गया या मार्केट में भी अब वह मॉडल पेपर उपलब्द होगा मॉडल पेपर के नुसार भी हार बोड परिचा में सभी खंडों में दोगने परसने पूछेगा लेकिन उसमें से आधे का ही जवाब देना है वार्सिक परिचा में वस्तुनिस्ट लगू अधिर गुत्रिये परसनों में विकल्ब की संक्या दोगनी की गई है अब तक मॉडल पेपर जारी नहीं होने से छातुरों में परसनों के पैटरन को लेकर दूबदा की इस्तिती थी कैसा परसनों का कैस किस बर्टेंड का होगा मॉडल पेपर नहीं आने से उध्यर भून के इस्तिती में विद्धार्ती थे लेकिन सुक्रबार को बिहार बोड के द्वारा मॉडल पेपर इंटरनेट पर लोड भी कर दिया गया है, जारी करने के साथ लोड भी कर दिया गया है, बिहार बोड के बेव साइट पर मॉडल पेपर छातरों विभाब को और सिचक उसको देख सकते हैं, उपलब्द कर सकते है मैट्रिक 18 और इंटर के 8 विस्यों के मॉडल पेपर को अब तक अपलोड किया जा चुका है मैट्रिक परिछा पर अब पहले हम चर्चा कर लेते हैं साइंस में 110 में 55 गनीत में 138 में 79 सवालों का देना होगा जवाब अगर आप मैट्रिक बोर्ड में परिछा आपको देना है तो सुन लिजिए साइंस पेपर में 110 में 55 सवालों को आपको जवाब देना होगा साइंस पेपर में मैट्रिक, फिजिस, केमेश्ट्री, बायो तीनों पेपर एक में आता है तो अगर उसमें 110 कोस्टन अगर दिये हुए हैं तो मात्र आपको 55 कोस्टन का ही जवाब देना है गनीत में उसी परकार से 138 कोस्टन रहेंगे जिसमें 79 को सवाब देना सवाल का जवाब देना चरूरी होगा मैट्रिक साइन्स में 110 परसन आएंगे और 118 लगू उतरिये 24 और दिर्ग उतरिये परसन 6 रहेंगे एक बार पुना सुन लिजिए कि मैट्रिक के साइन्स पेपर में 110 परसन होंगे जिसमें से 119 परसन जो होगा एक अंक वाला वो 80 होगा जवाब कितना के देना होगा 40 के देना होगा लगूतरिये 24 होंगे जिसमें जवाब कितना को देना होगा 12 को देना होगा और दिर्गूतरिये 6 होंगे जवाब कितना के देना होगा 6 में 3 का जवाब देना होगा वस्तुनिस्त असी प्रसनों में से 40 का जवाब देना होगा लगूत्रिये फीजिक्स केमेश्ट्रि और प्रष्ने का जवाब है यानि 110 में से परशार्थियों को 55 प्रहस्नों का जवाब देना अनिवार्ज होगा वहीं गनीत में 138 प्रसने पूछे जाएंगे और 100 प्रसने वस्तुनिस्ट रहेंगे देखिए कितना बढ़ियां 138 में 100 हो रहेगा वस्तुनिस्ट जिसमें 50 का जवाब देना है 30 प्रसने लग उत्रिये रहेंगे जिसमें से 15 का जवाब देना होगा और आठ प्रसन दिर्गुत्री होंगे जिसमें से चार प्रसनों का जवाब देना होगा यानि 138 में से 79 प्रसनों का जवाब परचार्थियों को देना अनिवार जोगा अनिविस्यों को भी यहां कॉंसेप्ट में हम समझा देंगे इसी concept पर वह भी चलेगा एक फरवरी से इंटर की परिशा की घोशना है इंटर की परिशा जो एक फरवरी से 13 फरवरी तक चलेगी इसमें से 13 लाग से अधिक छात्रे सामी लोगे वही मैट्री की परिशा 17 फरवरी से 24 फरवरी तक चलेगी इसमें 15 लगवाग परिशार्थी सामील होंगे अब बात कर लेते हैं इंटर की परिशार्थियों को कि उनका प्रस्ण किस तदा काएगा अगर साइंस पेपर की बात कर ले तो साइंस साइंस विशय में जो है 96 प्रस्ण पूछे जाएंगे जिसमें से मातर 70 वस्तुनिस्ट प पूछेंगे तो सफतर में कितने का जवाब देना होगा अंटर परिशा में 138 प्रस्ण पूछेंगे जिसमें से 79 प्रस्ण पूछे जाएंगे जीएक्स कमेंश्ट्री और जीव बिग्यान यानि बायोलोजी विशय की बात करें तो 96 प्रस्ण रहेंगे इसमें से 27 20 अर्ग स्काहिडाबlike करोना में करद साल 2021 में इंटरोमेट्रिक परक चाहरतीयूं अब मैट्रिक में जो है वो बिज्ञान विशय का जो प्रस्ण पत्र होगा वो 35 पेज का होगा एक तू तीन चार पांचो साथ आट नो दस का नहीं 35 पेज का उलटते रही हो एक बुक जैसा मिलेगा और उसमें से आपको 110 प्रस्ण रहेंगे साइंस का जिसमें 55 का ही मात्र ज बेख सकते हैं कि संस्कृत में किस परकार से मैट्रिक बोड में परस्ण आएंगे तो इस मैं 51 प्रस्न प्रस्ण जो है संस्कृत मिसे एका eighth prim aparecer होगा एक इस पन्य में संस्क्रीत का प्रस्ण पत्र होंगे मैट्री के लिए तो इस परकार से जो अपडेट है बोड का वह मौडर पेपर जारी कर दिया गया तो सीधा सीधा समझ लिजे कि आपके लिए इस कुरोना काल में एक खास ओफर लेकर बिहार बोड आया है कि आपका रिज आपको हम अध्यन करके बताएंगे लोगों से चर्चा करके बताएंगे और सोल्व करने के भी कोसिस करेंगे तो इस मोडल पेपर के बारे में आपको बताया विहार बोड की क्या रॉन निती है बताया कैसे इस पर करिछा होगी और जैसे ही कोई खास अपडेट आपके अगर यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करने दन्यवाद जय हिंद जय भारत बंदे मातरम